जब हमारा जीवन जन्म से पहले ही निर्धारित रहता है भगवान के द्वारा, जिससे जैसे अच्छा या बुरा काम करना, तो मन का क्या दोष है इसमें? तो पहले से ही निर्धारित है कि हम अच्छा करेंगे या बुरा करेंगे। कृपया मार्गदर्शन कीजिए माँ।
किसने कहा आपको कि सब पहले से निर्धारित है? नहीं, हर समय हर क्षण आप अपने प्रारब्ध को बदल रहे होते हैं। परमात्मा ने प्रत्येक जीव को स्वतंत्रता दी है, पहले से निर्धारित नहीं है। अब जब जैसे ओवैसी जैसे मूर्ख लोग देश को भड़का रहे हैं, तो ये परमात्मा ने पहले से थोड़ी निर्धारित किया है कि इधर राम मंदिर बनेगा और इधर वो दूसरों को भड़काएगा। अगर पहले से निर्धारित होता तो भगवान ठीक नहीं कर देते उसकी अकल। इतने आतंकवादी बम फोड़ने के लिए तैयार रहते हैं, या उस समय आज से 500 वर्ष पहले इतने सारे मंदिर तोड़े जा रहे थे औरंगजेब आदि के द्वारा, जो इतने सारे आक्रांता ये हुए थे बाबर ये सब, तो क्या भगवान ने इनको निर्धारित किया था? नहीं नहीं, भगवान निर्धारित करते तो अकबर मौज मारता और बेचारे महाराणा प्रताप घास की रोटी खाते। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। भगवान ने प्रत्येक जीव को स्वतंत्र छोड़ा है। प्रत्येक जीव अपना प्रारब्ध स्वयं बनाता है। और रही पिछले पिछले जन्मों की बात, तो पिछले जन्मों का प्रारब्ध भी हमारे इस जन्म में साथ आता है, ये सुनिश्चित है। और ये बिल्कुल मत सोचिए कि आप जो अच्छे या बुरे कर्म कर रहे हैं उसका जिम्मा आप परमात्मा के सर फोड़ देंगे। ये ठीकरा आपको अपने ही सर फोड़ना पड़ेगा, आप किसी और के सर नहीं फोड़ सकते। इतनी आसानी से बचकर निकलना संभव नहीं है। आप सोच रहे हो सब भगवान करने कराने वाले, उनकी मर्जी के बिना तो पत्ता भी नहीं हिल रहा, तो मैंने थोड़ी पाप किए हैं, सब भगवान ने किए कराए हैं, तो आप सारा ठीकरा उन्हीं के सर पे फोड़ देना चाहते हैं। एक बार क्या हुआ, एक आदमी ने गैया मार दी। गैया मार दी तो गौ हत्या के पीछे पड़ी। अब गौ हत्या के पीछे पड़ी तो वाने कहूँ सत्संग में सुन ली कि जो हाथ होते हैं उसमें इंद्र का वास होता है। तो उसने कहा कि मैंने थोड़ी गैया मारी, इन हाथों ने डंडा मारा तो गैया मर गई, हाथ में इंद्र का वास होता है, तो ये तो इंद्र का कसूर है, जा इंद्र को पकड़। तो गौ हत्या ने इंद्र को पकड़ लिया।
इंद्र को जाकर के पकड़ा, तब इंद्र भागा भागा गया भगवान के पास। अब मैं क्या करूं, इसने तो मुझको फंसा दिया, गौहत्या तो मेरे पीछे लग गई। तो भगवान ने कहा फिर ठीक है, हाथों में इंद्र का वास है तो अब हाथों में से सब कुछ छीन लिया जाए। इन हाथों से खा नहीं सकता, इन हाथों से कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि इंद्र ने अपनी ताकत खींच ली। अब इंद्र इंद्र ही तो है हाथों में, तो बोल खींच लिया। तब वह मेरे हाथों को क्या हो गया, मेरे हाथों को क्या हो गया। भगवान से कहता मेरे हाथ ठीक कर दो। तो भगवान ने कहा तेरे हाथ, हाथ तो इंद्र के हैं ना, तेरे कहाँ से आए? नहीं नहीं मेरे हैं। तो भगवान बोले स्वीकार करता है तेरे हैं? बोला हाँ स्वीकार करता हूँ मेरे हैं। तो भगवान ने गौ हत्या से कहा देख इसने स्वीकार कर लिया कि हाथ इसके हैं, जा इसी को पकड़। मनुष्य अपने आप को बचाने के लिए चालबाजी करता है और सारा ठीकरा भगवान के ऊपर फोड़ देता है, ग्रह नक्षत्रों के ऊपर फोड़ देता है। मैं तो बहुत अच्छा हूँ, क्या बताऊँ शनि महाराज ने ऐसा कर रखा है। अरे शनि महाराज को क्या पड़ी आपके पीछे पड़ने के लिए? आप अच्छा कर्म करोगे शनि महाराज आपका साथ देंगे। शनि महाराज किसी को दुख देने के लिए थोड़ी है, लेकिन आप आप सारा ठीक रहा दूसरों के सिर पे फोड़ना चाहते हो, फलाना बुरा कर रहा है, ढिकाने ने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, और जब किसी पे पार नहीं पड़ती तो भगवान को भी नहीं छोड़ते हो। फिर कहते हो सब कराने करने वाले भगवान हैं। अभी जैसे जिन लोगों ने, मैं आज ही न्यूज़ चैनल देख रही थी, जिन लोगों ने कभी राम भक्तों के रक्त को इतनी निर्ममता से बहाया था कि सरयू लाल हो गई थी और परिंदा भी पर नहीं मारेगा अयोध्या में, ऐसी व्यवस्था कर दी थी। जिन गलियों में हूक उठती थी, मैंने अपनी आंखों से देखा है, ऐसी हूक कि उन गलियों में सिवाय आंसू के कुछ नहीं था। आज उस उन गलियों में फूल बरस रहे हैं, आज उन गलियों में आनंद बरस रहा है। तो कह रहे भगवान बुलाने वाले, भगवान करने वाले, सब भगवान ही करते हैं, सब भगवान करते। आज तो भगवान याद आ रहे हैं। तो ये मनुष्य की चालबाजी है। अपने ही सिर अपना ठीकरा रखिए, परमात्मा के सर मत फोड़िए। आप अपने पुण्य के जिम्मेदार हैं, आप अपने पाप के जिम्मेदार हैं। हाँ, परमात्मा से प्रार्थना कर सकते हैं आप कि आपके जीवन के प्रारब्ध पाप नष्ट हों और आपके जीवन के सदपुण्य परमात्मा तक आपको ले जाने वाले हों। इस प्रकार के ज्ञान का संचालन करिए। साधु।